नमस्कार दोस्तों, बांग्लादेश में होने वाली इस समस्या के बीच एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल कर आ रही है, जहां पहले वहां की सरकार भारत को धमकी दे रही थी, अब वहीं सरकार वहां की माइनॉरिटीज़ पर होने वाली हिंसा को बंद करने की चेतावनी दे रही है। आखिर रातों रात ऐसा क्या हुआ कि बांग्लादेश के सुर ही बदल गए? क्योंकि जब से वहां पर नई सरकार का गठन किया गया है, तब से बांग्लादेश की इस सेना समर्थित सरकार भारत को केवल आंखें दिखा रही थी। और तो और बांग्लादेश के नए प्रधानमंत्री मोहम्मद यूनुस जी ने शांति का पुरस्कार मिल चुका है, कुछ दिन पहले भारत को धमकियां दे रहे थे। अब वह भी आर्मी से साफ शब्दों में कह रहे हैं कि माइनॉरिटीज़ के ऊपर होने वाली हिंसा को तुरंत रोका जाए, नहीं तो वो प्रधानमंत्री पद से रिजाइन कर देंगे। दोस्तों, बांग्लादेश के सुर ऐसे ही नहीं बदले हैं। ये डर है भारत का, ये डर है भारतीय सेना का, जिसने पिछले कुछ दिनों से बांग्लादेश के बॉर्डर पर अपनी ताकत को बढ़ाना शुरू कर दिया है। दोस्तों, हो सकता है भारतीय सेना कुछ बड़ा प्लान कर रही है। बांग्लादेश के इस समय की घटनाओं को देखते हुए भारतीय सेना को भारत सरकार से कुछ निर्देश मिले होंगे कि बांग्लादेश की समस्या से काफ़ी हिंदू भारत की ओर शरण लेने आ सकते हैं, जिसके कारण भारत और बांग्लादेश के बॉर्डर पर एक बड़ा रिफ्यूजी संकट खड़ा हो सकता है। इसी वजह से सेना को तैयार रहने और अपनी क्षमता को बढ़ाने के लिए कहा गया है। लेकिन ये तो बहुत छोटी सी बात है। भारतीय सेना की इतनी बड़ी तैयारी केवल बांग्लादेश से आने वाले हिंदुओं के लिए नहीं है। इस समय भारत बांग्लादेश को चारों तरफ से घेर रहा है। जब आप भारतीय उपमहाद्वीप का मैप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि भारत की सबसे बड़ी सीमा बांग्लादेश से लगती है और ये बात भारत के लिए बड़ी समस्या को जन्म देती है, क्योंकि इतने बड़े बॉर्डर को सुरक्षित रखना एक बड़ी चुनौती है। भारत और बांग्लादेश की पूरी सीमा की फेंसिंग भी अच्छी तरीके से नहीं की गई है, क्योंकि इस बॉर्डर पर कई नदियाँ, झीलें, पहाड़ी इलाके और सघन जंगल आते हैं और इन्हीं सब कारणों से भारत और बांग्लादेश की सीमा को सुरक्षित रखने से भारतीय सेना को बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है और इसी वजह से हजारों लाखों बांग्लादेशी घुसपैठिए आसाम और पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों में घुसपैठ करने में सफल हो जाते हैं। लेकिन अब भारतीय सेना ने अपनी इस मजबूरी का फायदा उठाना शुरू कर दिया है। बांग्लादेश तीन तरफ से भारत से घिरा हुआ है और उसके एक तरफ हिंद महासागर पड़ता है। यदि भारत चाहे तो पूरे बांग्लादेश को चारों तरफ से घेर कर उस पर दबाव बना सकता है, जहां तीन तरफ से हमारी भारतीय थल सेना और समुद्र में भारतीय जल सेना बांग्लादेश को घेर सकते हैं। दोस्तों, शायद भारत सरकार को इस बात की आशंका पहले से ही थी और भारत की सेना ये बात भी बखूबी जानती थी कि जैसे ही बांग्लादेश में शेख हसीना की सरकार गिरेगी, बांग्लादेश में हिंदुओं की हालात बदतर होते जाएंगे और भारत को एक बड़े संकट का सामना करना पड़ेगा। और जब वहां के हिंदू भारत की तरफ शरण लेने बॉर्डर पर आएंगे तो उनके साथ भेष बदलकर कई बांग्लादेशी घुसपैठिए भी इस मौके उठाने आ जाएंगे और भारत में घुसकर भारत की आंतरिक सुरक्षा को चोट पहुंचाएंगे। दोस्तों, इसी वजह से भारत ने अपनी सेना की तैयारियों को बांग्लादेशी बॉर्डर पर बढ़ा दिया है और बांग्लादेश को साफ संदेश दे दिया है कि भारत बांग्लादेश की किसी भी गलतफहमी का जवाब बहुत बड़े लेवल पर देने को तैयार है और ज़रूरत पड़ी तो भारत बांग्लादेश की माइनॉरिटीज़ की सुरक्षा के लिए बांग्लादेश के अंदर भी आ सकता है और शायद इसी वजह से बांग्लादेश के सुर बदले बदले दिखाई दे रहे हैं। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।